हेलो दोस्तों, अगर आपने बजाज फाइनेंस से ईएमआई लिया हुआ है या लोन लिया हुआ है और आप चाहते हैं ईएमआई Bajaj finance ईएमआई का स्टेटमेंट निकालना, तो आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे? तो चलिए आपको इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बजाज फाइनेंस का ईएमआई स्टेटमेंट आपको कैसे निकालना है। तो दोस्तों, बजाज फाइनेंस का ईएमआई स्टेटमेंट निकालने के लिए सबसे पहले आपको बजाज फाइनेंस ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के लिए ओपन पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों, ओपन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाता है। अब आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन शो हो रहे हैं, लेकिन हमें बजाज फाइनेंस से ईएमआई स्टेटमेंट निकालना है तो हमें इस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। आप यहाँ पर देखेंगे राइट साइड कॉर्नर पर एकदम नीचे, तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा माई अकाउंट का। आप यहाँ पर देखेंगे तो एक ऑप्शन दिख रहा है माई अकाउंट का, तो आपको यहीं पर क्लिक करना है। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर आप my account पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो भी आपने प्रोडक्ट बाय किया है उसकी सारी डिटेल्स शो हो रही है, साथ में लोन अमाउंट और नेक्स्ट ईएमआई आपको कब फिलअप करना है और कितना फिलअप करना है, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर शो हो रहा है। तो चलिए अब हम जान लेते हैं ईएमआई स्टेटमेंट आपको कैसे निकालना है। तो दोस्तों, आपको जो भी आपने प्रोडक्ट बाय किया है उस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे एचपी लैपटॉप लिखा हुआ है तो आपने जो प्रोडक्ट बाय किया होगा वह प्रोडक्ट का नाम यहाँ पर लिखा होगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर सारी डिटेल्स लिखी हुई होगी। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो एक ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है व्यू स्टेटमेंट। तो आपको अगर ईएमआई स्टेटमेंट निकालना है तो आपको व्यू स्टेटमेंट पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है statement of account, repayment schedule, foreclosure letter और इंटरेस्ट सर्टिफिकेट। आप इनमें से किस ऑप्शन को चुनेंगे ऑप्शन को चुनेंगे आप अपनी आवश्यकता अनुसार सेलेक्ट कर लें। लेकिन अगर आपको ईएमआई स्टेटमेंट निकालना है तो आपको स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो चलिए हम स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने प्लीज़ वेट लिख कर आ जाएगा। अब आपको थोड़ा इंतज़ार करना है। डॉक्यूमेंट जो है डाउनलोड हो रहा है, इसमें थोड़ा समय लगेगा दोस्तों, तो थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों अभी यहाँ पर प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और आप यहाँ पर देख सकते हैं statement of account Bajaj finance का शो कर रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप बजाज फाइनेंस का ईएमआई स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। Thank you for watching.